Everyone, true HSSC media YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, एक महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आया हूँ। जानकारी क्या है ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और यदि आपने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो लीजिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। और Bhopal Singh khadri जी का जो आज इंटरव्यू था, जो बयान आया है सीईटी के बारे में, उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है। जैसा कि हम सभी को पता है कि भाई सीईटी भी दो होंगे, एक तो सी ग्रुप की जो पोस्ट है उनके लिए और एक डी ग्रुप की पोस्ट है उनके लिए। तो सी ग्रुप का तो हम सभी को पता है नवंबर में पाँच छः सात को डिसाइड किया गया है, लेकिन आज वो स्पेशली बात कर, कर रहे थे ग्रुप डी के लिए जो सीईटी होगा, तो उसके बारे में उन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि इसकी जो प्रोसेस है वो सितंबर में शुरू होने जा रही है। ग्रुप डी के लिए जो होगा उसकी प्रोसेस सितंबर में शुरू होने जा रही है, लेकिन इसकी जो एग्ज़ाम डेट है वो बाद में जारी की जाएगी, यानी जो पेपर है वो आपका बाद में होगा। अभी प्रोसेस के बारे में उन्होंने बताया है कि वो बाद में फिर से बाद में जारी की जाएगी कि इसका एग्ज़ाम कब होगा। तो प्रोसेस ग्रुप डी की यदि आप तैयारी करने जा रहे हैं तो वो भी अपनी तैयारी ज़ोरों शोरों से रखें, क्योंकि सितंबर में उसकी प्रोसेस शुरू होने वाली है। और यदि हम बात करें ग्रुप सी की, तो वो ऑलरेडी डिसाइड है पाँच छः सात नवंबर को। तो ये कुछ बातें थी, क्योंकि काफ़ी कमेंट आ रहे थे ग्रुप डी के बारे में कि ग्रुप सी का तो सर हर जगह बात चल रही है, ग्रुप डी की क्या कोई खबर है। तो ग्रुप डी के बारे में हमने बात करनी थी, यही जानकारी थी। जानकारी कैसी लगी कमेंट करके बता सकते हैं। अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिएगा। Thanks for watching, thank you.